नमस्कार दोस्तों, वैशाख मास के पूर्णिमा को बुद्ध पूर्णिमा के रूप में मनाया जाता है। मान्यता है कि इस दिन भगवान बुद्ध यानी सिद्धार्थ का जन्म हुआ था और 35 साल बाद इसी दिन उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ था। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में राजकुमार सिद्धार्थ का महात्मा बुद्ध बनने की यात्रा को ब्रीफली समझने की कोशिश करने जा रहे हैं। गौतम बुद्ध का जन्म ईसा पूर्व छठी शताब्दी में हुआ था। कपिलवस्तु के राजा शुद्धोधन की पत्नी माया ने लुम्बिनी नाम के एक वन में एक पुत्र को जन्म दिया था। उस पुत्र का नाम सिद्धार्थ रखा गया। मैं 16 साल की उम्र में उनका विवाह यशोधरा से हो गया था। उन दोनों ने एक पुत्र को भी जन्म दिया जिसका नाम राहुल रखा गया। सिद्धार्थ के पास भोग विलास के सारी सुविधाएं थी। उनके पास कई आलीशान महल थे, उनमें हजारों नौकर नौकरानियां थी। आए दिन महल में नाच गाने होता रहता था। सिद्धार्थ भी उनमें डूब गए थे। एक दिन सिद्धार्थ सैर पर निकले, तब उन्हें एक वृद्ध व्यक्ति दिखाई दिया। उसके बाल सफेद हो चुके थे, चेहरे पर झुर्रियां थी, कमर झुक गई थी। बड़ी मुश्किल से वह चल पा रहा था। सिद्धार्थ ने यह देखा तो वह स्तंभ रह गए। थोड़े आगे जाने पर एक बीमार व्यक्ति मिला जो अपने अंतिम पड़ाव पर था। वह जीवन और मृत्यु के बीच संघर्ष कर रहा था। सिद्धार्थ थोड़े आगे बढ़े तो वहां एक आरती जा रही थी। चार लोग शव को अपने कंधे पर उठाकर ले जा रहे थे। सिद्धार्थ यह देखकर चिंतित हो गए। उनके मन में विचार आया कि एक दिन मैं भी बूढ़ा और बीमार हो जाऊंगा, फिर मृत्यु को प्राप्त हो जाऊंगा। ऐसा जीवन तो धिक्कार है। सिद्धार्थ को फिर रास्ते में एक सन्यासी मिला जिसके चेहरे पर तेज साफ झलक रहा था। सन्यासी का मन सारी मोह माया से मुक्त था। होठों पर एक अलग सी मुस्कान थी। सिद्धार्थ को पूरी बात समझ आ गई। सिद्धार्थ अपने महल में आए। उन्होंने सब कुछ भोग विलास त्याग कर सन्यासी बनने का मन बना लिया। वह अपनी पत्नी और नवजात पुत्र को छोड़कर वन में चले गए। उन्होंने तप किया, कई वर्षों तक कठोर साधना की। लगभग 35 वर्ष की उम्र में सिद्धार्थ को बोध गया में बोधि वृक्ष के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई और सिद्धार्थ गौतम बुद्ध बन गए। कहते हैं कि बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति वैशाख मास की पूर्णिमा को ही हुई थी, इसीलिए हर साल वैशाख पूर्णिमा को ही बुद्ध पूर्णिमा के रूप में मनाते हैं। दोस्तों, गौतम बुद्ध ने क्या खूब कहा है, जीवन मिलना भाग्य की बात है, मृत्यु होना समय की बात है, पर मृत्यु के बाद भी लोगों के दिलों में जीवित रहना तुम्हारे कर्मों की बात है। बुद्ध पूर्णिमा की हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो जरूर शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए जुड़े रहे। जय हिंद।